पर्सनल ये कि आपके बारे में कहा जाता है कि mangalkalindi सबसे गरीब विधायक हैं, चप्पल पहन के चलते हैं, घर नहीं है, तो अपने आप अब तो जनप्रतिनिधि बन गए हैं, तो आपने इन सारी चीज़ों को ठीक किया कि अभी भी आप उसी तरीके से?
कल्याण मंत्री थे आदरणीय चंपाई सोरेन जी, उन्होंने कहा कि इसका तो माता पिता भी नहीं है, घर संसार भी नहीं है, या रहने के लिए इसका व्यवस्था करो घर का। तो उनका आशीर्वाद से ही ये घर मिला है।
ये तो टेम्परेरी है।
और हाँ, तो इस पर हम लोग जनहित का काम के लिए ऑफिस किए हुए हैं और रहने का मेरा घर यही है, यहीं रहते हैं।
आपके बारे में यह है कि भाई जो mangalkalindi जी हैं बड़े मृदुभाषी हैं, हर जगह इजीली अवेलेबल तो हो जाते हैं, लेकिन जितना उनकी सरकार है जिस तरीके से काम अपने क्षेत्र के लिए लाना चाहिए था वो नहीं पूरा करा पा रहे हैं। गोविंदपुर जलापूर्ति योजना आज भी मतलब लटका हुआ, पूर्ण रूप से पूरा नहीं हुआ। आपने कई बार उसके लिए मंत्री का दौरा कराया, केवल ब्रिज को लेकर क्यों नहीं आप सीधे मुख्यमंत्री से मिलते हैं? जब कंट्रैक्टर भाग हो गया, बड़ा योजना था, पूरी उस शहर को कहीं ना कहीं फायदा होना था। ये सवाल जब हम सांसद से पूछते हैं तो उनका सीधे कहना है कि भाई तो राज्य सरकार की वजह से नहीं हो रहा, हमने तो बार बार कोशिश कर रहे हैं। तो आप राज्य सरकार के नुमाइंदे हैं, जनप्रतिनिधि हैं, मुख्यमंत्री से हमेशा मिलते रहते हैं, तो इन सवालों को क्यों नहीं आप?
नहीं, हम पूछना चाहते हैं कि रेलवे और जो वन विभाग है ये राज्य सरकार का अधीन में है या केंद्र सरकार का अधीन में, पहले पूछ लेना चाहिए और उनको समझ लेना चाहिए था। हमसे ज़्यादा रोड हमको नहीं लगता है कि किसी ने बनाने का काम किया। हम लोगों ने अभी दस करोड़ का रोड जो है, गोविंदपुर एक छोटा सा जगह है, वहाँ दस करोड़ का रोड हम लोग लाने का काम किया, रोड बन रहा है।
चलिए, सवाल थोड़ा ये है, आ, कुछ आपके बारे में यह है कि भाई जो mangalkalindi जी हैं बड़े मृदुभाषी हैं, हर जगह इजीली अवेलेबल तो हो जाते हैं, लेकिन जितना उनकी सरकार है जिस तरीके से काम अपने क्षेत्र के लिए लाना चाहिए था वो नहीं पूरा करा पा रहे हैं। पहुंचते ज़रूर हैं, बात बहुत अच्छे करते हैं, घूमते ज़्यादा हैं, लेकिन काम इसलिए कि आपका शहरी क्षेत्र भी है, आपके ग्रामीण क्षेत्र भी हैं, दोनों हैं और दोनों का सामंजस्य करना है और बड़ा इलाका है, तो कहाँ कमी रह जाती है। अब उदाहरण के रूप में आप देख लीजिए, गोविंदपुर जलापूर्ति योजना आज भी मतलब लटका हुआ, पूर्ण रूप से पूरा नहीं हुआ। आपने कई बार उसके लिए मंत्री का दौरा कराया। दूसरा, आप जो पिपला से लेकर सड़क बन रहा था, आज राज्य का सबसे बड़ा जो है आपका केबल ब्रिज बनने वाला था, कैंसिल हो गया, आपने उसके लिए कुछ नहीं कर पाया। jugsalai वो फ्लाईओवर जो है गोविंदपुर का, सब कुछ लटका हुआ है। सबका कहना यही कि भाई राज्य सरकार दिलचस्पी नहीं दिखा रही, इसलिए ये काम नहीं हो रहा।
देखिए, कॉरिडोर के लिए हमने यहाँ जिला में जो बैठक होती है उस पर भी हमने आवाज़ उठाया उसमें, और विधानसभा में भी सत्र चलता है, उसमें शून्यकाल में हमने आवाज़ उठाया था कॉरिडोर को लेकर। तो हम लोग का हमेशा ज़्यादा से ज़्यादा चिंता भावना रहता है कि जनहित में हम काम ज़्यादा से ज़्यादा कैसे करें। अब आप दो सौ सत्ताईस करोड़ का योजना जो है गोविंदपुर जलापूर्ति योजना, ये किस समय में बना?
उस समय आजसू बीजेपी का ये था।
2019 से पहले शुरू था सरकार था,
नहीं नहीं, ये योजना 2015 से 2018 तक, 18 18 तक जो है कॉन्ट्रैक्टर को जो है नियमता के आधार पर उसको कंप्लीट करके देना था।
2016-17 में शुरू हुआ, पूरा पूरा करना था,
लेकिन उस समय जो काम हुई है वो उसमें काम में अनियमितता बरसाई बरताई गई, जिस कारण से 227 करोड़ का योजना जैसे रोड में गड्ढा कोड़ कर पाइप डाल दिया और पत्थर बोल्डर जो है डाल दिया ऊपर से, तो सरकार जिसकी थी, जो वहाँ के जनप्रतिनिधि थे, इनको उस पर ध्यान देना चाहिए था, इन लोगों ने ध्यान नहीं दिया। और आज जो है यही कारण है कि पाइप जो है जगह जगह फट रहा है, लीकेज हो रहा है, क्योंकि ना नीचे बालू ना ऊपर बालू, नीचे भी बोल्डर ऊपर भी बोल्डर के ऊपर में जो है पाइप बिछा दिया तो निश्चित रूप से होगा।
फट रहा है, लीकेज हुआ, सड़क पर पानी भर
और जिम्मेवार वो व्यक्ति है जिनकी सरकार थी, जो उस क्षेत्र का नेतृत्व कर रहे थे, वो सारे लोगों का जिम्मेवार थे। हमने तो पीएचडी मंत्री हाँ आदरणीय मिथिलेश ठाकुर जी से हमने बात की है।
ले आए थे मिथिलेश ठाकुर
बात करके हम लोगों ने बहुत हमने देखा, क्योंकि राहरगोड़ा में आ, बहुत बड़ा जो है एक लीकेज था, उसके लिए हम लोग दो दिन वहाँ खड़ा होकर उसको लीकेज को पाइप कटवा के फिर पाइप को जुड़वाना। उस समय लाइन बार बार कट जा रही थी तो हम वहाँ जाके बैठ गए थे और आपका जीएम से ही बोल रहे थे कि जब तक ये पाइप का व्यवस्था पूरा तैयार नहीं हो जाता तब तक आप लोग लाइन थोड़ा यहाँ कम काटिए, और अपने बैठ के स्वयं हमने उसको ठीक करने का काम किया। और इसके लिए हमने पदयात्रा भी किया था गोविंदपुर से लेकर परसुडीह तक। तो ये लगता है कि जिस प्रकार से इन लोगों ने अनियमितता बरत बरतते हुए जो काम किया है, वो हमको लग रहा है कि हम लोग कोशिश करते हैं हमेशा सुधारने का, लेकिन आज अगर चार लीकेज यहाँ भर कम भरते हैं हम लोग, ठीक करते हैं, तो आठ लीकेज फिर हो जाता है। तो इस पर जो है परेशानी
इसका जांच करवाइए उस लोगों का। दूसरा मेरा केवल ब्रिज को लेकर क्यों नहीं आप सीधे मुख्यमंत्री से मिलते हैं? जब कंट्रैक्टर भाग हो गया, बड़ा योजना था, पूरी उस शहर को कहीं ना कहीं फायदा होना था। अगर पिपला से अगर वो आपके गोविंदपुर अन्ना चौक तक तो जुड़ता, पूरे शहर का ट्रैफिक व्यवस्था सुधरता। आप अभी उस पद पर हैं और आप उस स्थिति में हैं। ये सवाल जब हम सांसद से पूछते हैं तो उनका सीधे कहना है कि भाई तो राज्य सरकार की वजह से नहीं हो रहा, हमने तो बार बार कोशिश कर रहे हैं। तो आप राज्य सरकार के नुमाइंदे हैं, जनप्रतिनिधि हैं, मुख्यमंत्री से हमेशा मिलते रहते हैं, तो इन सवालों को क्यों नहीं आप पा रहे हैं कि आपको
नहीं, हम पूछना चाहते हैं कि रेलवे और जो वन विभाग है, ये राज्य सरकार का अधीन में है या केंद्र सरकार का अधीन में, पहले पूछ लेना चाहिए और उनको समझ लेना चाहिए था।
हमने चाहे बड़ाम पटमदा हो, चाहे जमशेदपुर प्रखंड हो, चाहे Jugsalai नगर पालिका क्षेत्र हो, आप रोड की स्थिति जाके देख लीजिए। हमसे ज़्यादा रोड हमको नहीं लगता है कि किसी ने बनाने का काम किया। हम लोगों ने अभी दस करोड़ का रोड जो है, गोविंदपुर एक छोटा सा जगह है, वहाँ दस करोड़ का रोड हम लोग लाने का काम किया, रोड बन रहा है।
हम्म, हम्म,
इससे पहले भी कई जनप्रतिनिधि थे, हम लोगों ने क्यों नहीं बनाया, ये चिंता का विषय है।
हम्म।
खैर, हम लोगों का जो जनता का जो आशा और आकांक्षा है, जो उन लोगों का सपना है, उसको साकार करना हमारा कर्तव्य है, उसको हम लोग कर रहे हैं।
पटमदा और बोड़ाम में सबसे बड़ा जहाँ किसान रहते हैं, अभी आपने पानी की बात कर लिया, आपने सबकी, वहाँ भाई कोल्ड स्टोरेज क्यों नहीं लोगों को मिल रहा है? इसलिए टमाटर के दिन में टमाटर सड़ जाते हैं, फेंकने पड़ते हैं अभी, तो उसके लिए क्या ये है?
देखिए, कोल्ड स्टोरेज बामनी में बना है। इसके लिए हमने विधानसभा में भी जो है शून्यकाल में इसको आवाज़ उठाने का काम किया और यहाँ के जो डीसी थी जाधव मैडम से भी हमने बात किया था और अभी भी हम जो हमारे डीसी महोदय हैं इनसे हमने बात की है और इसको सीरियस लेते हुए हाँ नहीं नहीं पहले उसको ले जाएंगे डीसी साहब को कि वहाँ निरीक्षण करेंगे कि किस कारण से बंद पड़ा है, इसमें क्या खामियां हैं, ये सारे चीज़ को देखने के बाद में उसको हम लोग जो है सुचारू रूप से हम लोग चालू कराने का प्रयास करेंगे।
चालू कराएं। चलिए, अगर आपको मौका मिलता है अभी जब ये है तो क्या कुछ आप लोगों को समझाएंगे कि देखिए हमने ये काम पूरा किया है और ये काम अगर हमें मौका मिलता है तो हम इन कामों को पूरा करना चाहते हैं?
देखिए, हम पर हमने पहले कहा कि दो वर्ष कोरोना कोविड और हमने अढ़ाई वर्ष वर्ष में जो
मतलब आप कह रहे हैं कि पाँच साल में हमें दो साल तो कोरोना ने खा लिया।
कॉलेज से लेके जलापूर्ति योजना से लेकर हॉस्पिटल से लेकर और सड़कें, बड़ाम पटमदा का सड़क आप जाकर देख सकते हैं कि किस तरीक़ा से सुंदर हो गया है सारा एरिया। और उसके बाद में यहाँ जमशेदपुर क्षेत्र में भी हमने बहुत सड़कें बनाई। नदी उस पर छः पंचायत है, वहाँ भी बहुत सारे सड़कें जो है राज्य के मुख्यमंत्री से बात करके हमने बनाने का काम किया है। तो लोग इसको देख रहे हैं, जान रहे हैं कि पहले क्या होता था और अब क्या हो रहा है ये अढ़ाई साल में। तो निश्चित रूप से हम लोग और भी जनहित के लिए हम लोग योजना लाएंगे और उसको जनता का जो सपना है उसको साकार करने का काम हम लोग करेंगे।
एक पर्सनल है कि आपके बारे में कहा जाता है कि mangalkalindi सबसे गरीब विधायक हैं, चप्पल पहन के चलते हैं, घर नहीं है, तो अपने आप अब तो जनप्रतिनिधि बन गए हैं, तो आपने इन सारी चीज़ों को ठीक किया कि अभी भी आप उसी तरीके से कर रहे हैं?
नहीं, अभी भी तो मान लीजिए कि ये जो घर मिला हुआ है वो
इसको भी लोग बोलेंगे ये तो पारी है, जो विधायक बन जाता है वो तो उसके पास सब कुछ आ जाता है।
देखिए कल्याण मंत्री थे आदरणीय चंपाई सोरेन जी। उन्होंने कहा कि इसका तो माता पिता भी नहीं है, घर संसार भी नहीं है, या रहने के लिए इसका व्यवस्था करो घर का। तो उनका आशीर्वाद से ही ये घर मिला है।
ये तो टेम्पोरेरी है टेम्पोरेरी
और हाँ तो इस पर हम लोग जनहित का काम के लिए ऑफिस किए हुए हैं और रहने का मेरा घर यही है, यहीं रहते हैं।
ऐसा क्यों? भाई विधायक का मतलब ही होता है बड़ा रुआब और ये सब, ऐसा क्यों?
देखिए, मेरा विधानसभा क्षेत्र में किसान मजदूर वर्ग के लोग ज़्यादा रहते हैं। उन लोगों का बीच में हमने पंद्रह सोलह साल मोटरसाइकिल में घूमा है। तो हमें एक चिंता लगा रहता है कि हमारे क्षेत्र के लोग इतना सरल और इतने सीधा व्यक्ति हैं जो मेहनत करते हैं, मजदूरी करते हैं और अपना परिवार को चलाते हैं। तो निश्चित रूप से उन लोगों के साथ में रहकर उन लोगों का परिवार का सदस्य बनकर रहना है तो हमको भी उन्हीं लोगों के रास्ते पर चलने की आवश्यकता है।
मतलब उन्हीं लोगों के साथ में रहना,
हाँ, राज्य सरकार के माध्यम से जो है बहन बेटी स्वावलंबी योजना, इस योजना से 25 साल से लेकर जो 50 साल की महिलाएं हैं उन लोगों को हर महीना जो है हज़ार रुपया उन लोगों के खाते में चल जाएगा।
पेंशन दिया जाए।
तो ये झारखंड के लिए इतिहास है। इससे पहले किसी ने ऐसी योजना लाना, जनहित में काम करना, जनता का अधिकार को दिलाना, ऐसे काम कोई सरकार जो थे बहुत लंबा समय तक उन लोगों ने करने का काम नहीं किया।
कभी सोचा नहीं,
और उसके साथ साथ अभी गुरुजी क्रेडिट कार्ड के माध्यम से जो गांव देहात में छात्र छात्राएं रहते हैं, चाहे शहर में रहते हैं, तो उच्च शिक्षा पढ़ने के लिए उन लोगों के पास में पैसा नहीं। तो ऐसे परिस्थिति में राज्य के निर्माता दिसुम गुरु शिबू सोरेन जी के नाम से, क्रेडिट कार्ड के नाम से ऐसे बच्चों को उच्च शिक्षा पढ़ने के लिए, इंजीनियर तक बनने के लिए पंद्रह लाख रुपया सरकार का जो योजना है, ये ऐतिहासिक योजना है। और हमारे माननीय हेमंत सोरेन जी जो है, झारखंड के बच्चों को विदेश पढ़ने के लिए जो भेज रहे हैं, ये तो झारखंड के लिए ऐतिहासिक पहल है। ये हेमंत सोरेन जी ने इसको लाने का काम किया।
ये सपना देखा।
आज यहाँ के बच्चे जो हैं विदेश में जाके पढ़ रहे हैं। तो हम लोगों के पास में इतना काम दो साल में हेमंत जी ने जो किया है, उनका हम लोग कितना भी प्रशंसा करेंगे वो कम होगा। और झारखंड की एक एक जनता जो है नाम ले रहे हैं आदरणीय हेमंत सोरेन जी का।
आप ये देख रहे थे विधायक mangalkalindi को, तो ये तमाम अपनी विकास की योजनाओं पर बात कर रहे हैं। इस पर कोई सवाल है तो आप अपनी बता सकते हैं, कमेंट करके अपनी राय दे सकते हैं। अपने सहयोगी सी एस राममूर्ति के साथ शशि भूषण, सोशल संवाद न्यूज़, झारखंड।